हालो दोस्तों नमस्कार मैं प्रतिभा पांडे श्वागत करती हूँ आपके अपने यूटूब चैनल इस्टोरी जोन प्रतिभा में आज हमाप आपके लिए लाएं हैं माता शबरी की कथा बात भग्मार राम की जन्म से पहले की है जब भील आदिवाशी कभीले की मुखिया अज के घर बेटी पैदा हुई थी उसका एक नाम सुन्मना और दूशरा नाम शबरी रखा गया शबरी की मां इंदुमशी उसे खूब प्यार करती थी बच्बन से ही शबरी पस बच्चियों की भाजा समझ कर उनसे बाते करती और जब सबरी की मां उसे देखती तो कुछ समझ नहीं पाती थी कुछ समय बाद एक पंडित ने शबरी के परिवार को बताया कि वो आगे चलकर शन्यासी बन सकती है इस बात का पता चलते ही शबरी के पिता ने उसका रिस्ता तैं कर दिया जैसे ही शादी का दिन नजदी कायर शबरी के घर वालों ने खूब शारी बकरिया और अन्य जानवों घर के पास लाकर बान दिये एक दिन शबरी का मा जब उसके बाल बना रही थी तो उसने मा से पूछा इतने सारे जानवर हमारे घर क्यों लाए गए हैं मा ने जवाब दिया बेटी तुम्हारा बीवा होने वाला है इसलिए हम लोगों ने इनका इंतिजाम किया बली के लिए किया है तुम्हारी शादी के दिन इबली प्रथा होगी और फिर इस दिन स्वाधिष्ट भोजन बना कर शब को परोशा जाएगा यह बात सुनकर शबरी बहुत दुखी हुई काफी देर तक शबरी ने उन जानवरों को आजाद करने के बारे में शोचा सोचते सोचते सबरी के मन में हुआ कि अगर यह जानवर यहा नहीं होंगे तो इनकी बली रुख शक्ती है ऐसा नहीं हुआ तो मेरे घर से कहीं चले जाने पर ही यह बली रुखेगी जब मैं ही नहीं रहोंगी तम न भी वाख होगा और नहीं बली प्रथा इससे मासूम जानवर बज जाएंगे इसी सोच के साथ जानवरों को रखी गई जगह पर सबरी पहुची उसने सोचा कि उन्हीं खोल देती हूँ लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाई उसके बाद सबरी जंगल की तरब भागने लगी बागते भागते शबरी रिशी मुख पर बत पहुच गई वहां करीब 10,000 रिशी मुनी रहा करते थे शबरी को लगा कि वो भी इसी जंगल में किसी तरह रिशी मुनीयों की शेव करके अपना जीवन जी लेगी वो चुपचाप उसी जंगल में एक हिस्से में किसी तरह शे रहने लगी सबरी रोजाना रिशी मुनियों की जोपड़ी के याजी जाड़ू लगाती और हमन के लिए लकड़ियां भी लाकर रख देती रिशी मुनियों को समझ नहीं आ रहा था कि जंगल में उनके काम अपने आप कैसे हो रहे हैं एक दिन सबरी को किशी रिशी ने देख लिया उसे देखते ही उससे उसका परचे पूछा जैसे ही सबरी ने बताया कि वो हीला आदिवाशी परिवार से शंबंद रखती हैं तो उस रिशीयों ने उसे खुब डाट लगाई शबरी को इस बात का बिल्कुल भी पता नहीं था कि उसकी जात छोटी हैं और उसे रिशीयों द्वारा जात की वज़ा अपमान सहन करना पड़ेगा इतना सब होने के बाद भी शबरी रिशी मुनी के दर्वाजे पर पहुचती और उसके आंगन में ज़ाड़ू लगाकर उनसे गुरू दिच्छा देने के लिए कहती हर कोई शबरी को उसकी जात की वज़ा से अपने आश्रम शे भगा देता था ऐसा होते होते काफी शमय वीद गया उसके बाद सबरी में मतंग रिशी की कुटिया में पहुच गई वहाँ पहुचकर मतंग रिशी को शबरी ने बताया कि वो उनसे गुरू दिच्छा लेना चाहती है उन्होंने खुसी खुसी उसे अपने गुर्गुल में रहने दिया और भगवान से जुड़ा ज्यान देते हुए शबरी ने भी अपने गुरू मतंग रिशी की शेवा करने में कोई करसर नहीं छोड़ी वो गुर्गुल के विशारे काम करती थी शबरी से खुस होकर मतंग रिशी ने उसे बेटी मान लिया था शमय के साथ साथ मतंग रिशी का सरीर बुढ़ा हो गया उन्होंने एक दिन सबरी को अपने पास बुलाया और कहा बेटी मैं अपना देह त्याग न चाह रहा हूँ बहुत साल हो गये हैं इस सरीर में रहते रहते सबरी ने दुखी मन से कहा आपके ही शाहारे में इस जंगल में रह पाई हूँ आप ही चले जाएंगे तो मैं जीकर क्या करूंगी आप अपने संग मुझे भी ले चलिए मैं भी देह त्याग दूंगी मतंगरिशी ने जवाब दिया बेटी तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है राम तुम्हारे चिंता करेंगे और ध्यान भी रखेंगे सबरी ने राम का नाम सुनने के बाद पूछा वो कौन है और उन्हें मैं किस तरह से ढूणूंगी मतंगरिशी ने बताया राम कोई और नहीं भगवान है वो तुम्हें सारे अच्छे कर्मों का फल देंगे तुम्हें उन्हें ढोडने की कोई जरूरत नहीं है वो एक दिन खुद तुम्हें खोचते हुए इस कुटिया में आएंगे और तुम्हें उनके हाथों ही मोच मिलेगा तब तब तुम इशीर आश्रम में रहो इतना कहते ही मतंगरिशी ने अपना सरीर त्याग दिया सबरी के मन में मतंगरिशी के जाने के बाद से एक ही बाद थी कि भगवान राम श्वयम उससे मिलने आएंगे वो रूज भगवान राम से मिलने के लिए बाद से अच्छे अच्छे फूल लाकर पूरा आश्रम शजाती और भगवान के लिए बेर तोड़कर लाती भगवान के लिए बेर चुनते हुए सबरी ने उन्हें चक लेती थी ताकि भगवान वो सिर्फ मीठे बेर ही दे रोजाना सबरी इसी तरह भगवान के दर्शन की आसमी फूल और बेर इकठा करती रहती थी इसी तरह इंतजार में कई साल बीद के सबरी का सरीर एक तम ब्रिद्ध हो गया एक दिन आश्रम के पास के ही तलाब में सबरी पानी लेने के लिए गई तभी पास के ही एक रिशी ने उसे अच्छूत कहते हुए महा से भागने के लिए कहा और एक पत्थर माग दिया वो पत्थर जब सबरी को लगा तो उसे चोट लगी और खुन बहने लगा बहते हुए खोन की एक बून उसी तलाब के पानी में गिर गई तभी पूरा तलाब का पानी खोन में बदल गया ये शब होता देख रिशी ने सबरी को ही ताटा और कहा कि पापी न तुम्हारी वज़ा से पूरा पानी खराब हो गया है रोज रिशी उस पानी को शाफ करने के लिए अपनी हर तरह की बिद्याओं का इस्तमाल करते रहते कई शादे जतन करने के बाद भी कुछ भी नहीं हुआ फिर उन्होंने गंगा जैसी कई पबत्रमधियों का जल्बी उस तलाब में डाला फिर भी तलाब का पानी शाफ नहीं हो पाया और वो खून जैसा ही रहा कई शालों तक तलाब के पानी को शाफ करने की कोशिर के बाद भी कुछ काम नहीं आया तो रिशी ने ठक कर सब कुछ छोड़ दिया इस घटना के कई शालों के बाद भगवान राम अपनी पत्नी सीता के हर्ण के बाद उन्हीं ढूरते हुए उसी तलाब के पास पहुचे जहां पर रिशी मुनियों ने उन्हीं पहचान लिया भगवान को वहां देखकर रिशीयों ने तलाब का पानी शाफ करने के लिए भगवान को अपने पैर उसमें डादने के लिए कहा लेकिन पानी जैसे रस तैसा ही था रिशी मुनियों ने भगवान से भी कई अन्नि जतन करवाए लेकिन वो पानी जस्ट का तस खुन जैसा ही रहा तब भगवान ने रिश्यों से पानी के रक्त में बदलने की कहानी पूछी तब रिशी ने शबरी को पत्थर मारने वाली सारी बात बता दी उसके बाद कहा कि वो महिला ही अपवित्र है छोटी जात की है इसलिए ये सब कुछ हुआ है उसी वक्त भगवान राम ने कहा ये सब आप लोगों की खराव वुचनों से हुआ है शबरी को इस तरह के सद बोल कर आप लोगों ने उसे नहीं बलकि मेरे दिल को गायल किया है इ चाहता हूं तब तक सबरी उसी तलाब के पास पहुच जाती है इस दोरान सबरी के पैर को ठोकल लगती है और कुछ धूल उस तलाब में गिल जाती है तभी शारा पानी शाप हो जाता है भगवान सबसे कहते हैं कि देखिए आप लोगों ने क्या कुछ नहीं किया लेकिन पानी शाप नहीं हो पाया अभी सिर्फ इनके पैर की थोड़ी सी धूल ने ही खलाब का पानी शाप कर दिया भगवान राम को सबरी पहचान चुकी थी उन्हें प्राम करके सबरी ने कहा भगवान आप मेरे साथ कुटिया में चलिये भगवान भी खुशी-खुशी सबरी क चल पड़े फूलों से सबरी ने भगवान राम का श्वागत किया वो सीधे बेर तोड़ने के लिए बाग गई और चक चक कर उनके लिए बेर लेकर आई उन्होंने बड़े ही प्यार से भगवान राम और उनके भाई लच्मर को बेर दिये भगवान राम ने भी उतने ही प आप कैसे खा सकते हैं भगवान ने जवाद दिया लच्छमर ये जूठे नहीं बलकी बहुत मीठे है सब्रीमाई हम सबके लिए बहुत प्यार से तोड़ कर लाई है इतना कहकर भगवान राम प्यार से उन बेर को खाने लगे भगवान राम ने जाते सब्री मा इसे कहा आप मुझे जो चाहे वो मांग सकती हैं सब्री ने उन्हें कहा मतंग रिशी के कहने पर मैं आज तक सिर्फ आपके दर्शन करने के लिए जी रही थी अब आप मुझे मोश्प्रदान कीजिए मैं अपना सरीर आपके शामने ही त्यागूंगी उसी वक्त सब परी ने अपना सरीर त्याग दिया भग्मार राम ने अपने हाथों से उनका अंतिम शंशकार किया और सीता मा की खोज में आगे बढ़ गए इस तरह से रिशी मतंग की बात ससाबित हुई और सब्री को भग्मान राम के दर्शन भी हुए तभी शे भग्मार राम को शब्र के राम भी कहा जाने लगा दोस्तों हमें कहानी से यह सीख मिलती है कि सची स्रद्धा हो तो भग्मार राम के दर्शन जरूर होते हैं दोस्तों अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक सेयर कमेंट करना मत बोलना और हां दोस्तों बिलाइकन जरूर द